हेलो बच्चों, today we will learn class 9 math chapter 1 exercise 1.3 question number 5, 6 and 7। बच्चे इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, exercise 1.3 के क्वेश्चन नंबर 5, 6 एंड 7 को सॉल्व करेंगे और समझेंगे। तो देखिए बच्चे ना, क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, तो क्वेश्चन नंबर 5 है what can the maximum number of digit in the repeating block. मतलब कि जब ना डिजिट जब रिपीट करेंगे ना तो उस रिपीटिशन वाले डिजिट में ना रिपीटिंग ब्लॉक कितने डिजिट का बनेगा वो बताना है। ऑफ डेसिमल एक्सपेंशन 1/17 का, मतलब कि इसको 1/17 को सॉल्व करना है और बताना है कि रिपीटिंग ब्लॉक कितने डिजिट का बन रहा है। Perform the division to check your answer, मतलब कि आपको ना डिवीजन करना है और अपने आंसर को बताना है। चलिए तो हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं और समझाता हूँ आप लोगों को मैं। तो देखिए यहाँ क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन दिया है 1/17 दिया हुआ है ना, तो इसको सॉल्व करते हैं कि कितना आएगा इसका रिपीटिंग ब्लॉक में। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर डिवाइड करवाता हूँ और समझाता हूँ आप लोगों को। तो डिवाइड देखिए ना, 1 को 17 से डिवाइड करना है। तो बच्चे पहले क्या करें, 17 का टेबल बना लीजिए ना। तो बोलोगे ना कि 17 1 जा 17, 17 2 जा 34, 17 3 जा 51, 17 4 जा होता है 68, 17 5 जा होता है 85, 17 6 जा 102, 17 7 जा 119, 17 8 जा 136, 17 9 जा 153 और 17 10 जा 170। तो ये बच्चे हैं 4 times 5 6 7 8 9 and 10, 17 17 17 17 17 and 17। ठीक है बच्चे, तो अब देखिए ना, अब अब क्या करते हैं, सॉल्व करवाते हैं। तो बोलोगे ना कि 17 टेबल में 1 तो आता नहीं है, आता है 1 नहीं आता है ना, तो हम लोग हम लोग क्या करेंगे, पॉइंट लगाएंगे। तो हम लोग क्या मिलेगा, एक जीरो मिलेगा यहाँ पर। 17 टेबल में 10 भी नहीं आता है, तो अब फिर से हम लोग को एक जीरो चाहिए, तो अब जीरो चाहिए तो हम, हमको लगाना क्या पड़ेगा, एक जीरो लगाना पड़ेगा यहाँ पर, तो एक जीरो मिलेगा। तो 17 के टेबल में हंड्रेड, हंड्रेड छोटा नंबर क्या आता है, 5 टाइम्स में आता है 85। तो बोलोगे कि 10 माइनस 5 करोगे तो 5 आ जाएगा और 9 में सेट करोगे तो 1 आएगा, 15 आ गया। फिर पॉइंट है तो एक जीरो देगा आपको 150। 150 छोटा नंबर क्या आता है बच्चे, वन ए, 136 आता है कितने टाइम्स में, 8 टाइम्स में। तो 8 टाइम्स में 136, 10 माइनस 4 हो गया, 6 हो गया, 4 5, 4 माइनस 3 हो गया 1 और यहाँ 0 पॉइंट है तो एक जीरो देगा। फिर 17 के टेबल में फिर से 8 टाइम्स में ही क्या आता है बच्चे, 136 आता है, 8 टाइम्स में 136। तो यहाँ पर आ गया 4 0 0, 7 पॉइंट है तो एक जीरो मिलेगा। तो 17 के टेबल में बच्चे 2 टाइम्स में कितना आता है बच्चे, 2 टाइम्स में आता है 34, 34 है। यहाँ पर 6 है, यहाँ पर 0 है, पॉइंट है तो 0 मिलेगा। 13 टेबल में 3 टाइम्स में क्या है बच्चे, 51 है। तो बोलोगे सर इसको कब तक निकालते रहेंगे बच्चे, ये ना बोल रहा है ना कि डिजिट रिपीट करेगा, तो आपको वही बताना है ना कि किस कितने नंबर तक के डिजिट रिपीट करता है, रिपीटिंग ब्लॉक में कितने डिजिट होंगे। तो बता रहा हूँ अभी, देखिए सब सॉल्व करते हैं इसको। तो 9 है, पॉइंट है तो जीरो देगा। तो थर्टीन, सेवनटीन के टेबल में 5 टाइम्स में, 5 टाइम्स में क्या होता है बच्चे, 85 आता है। तो देखिए यहाँ पर ना 5 5 रिपीट हुआ, तो चेक करते हैं क्या यहीं से डिजिट रिपीट कर रहा है क्या, तो चेक कर लेते हैं ना। तो 10 माइनस 5 5 हो गया और nine minus sorry eight minus eight zero हो गया। देखिए तो जब 5 आया था ना तो उसके बाद 8 आना चाहिए, क्या आना चाहिए, 8 आना चाहिए। तो यहाँ पर 7 है, पॉइंट है तो जीरो मिलेगा। तो 17 के टेबल में देखिए 2 टाइम्स में देखिए तो 5 के बाद 8 नहीं आया, मतलब कि अभी डिजिट रिपीट नहीं कर रहा है ना। तो 17 2 जा 34, तो 10 माइनस 4 क्या हो गया बच्चे, 6 हो गया, और यहाँ सॉरी 4 माइनस 3 1 हो गया, 16 हो गया। पॉइंट है तो फिर से एक जीरो देगा, पॉइंट है तो एक फिर से जीरो देगा। तो आप बोलोगे ना कि 160, देखिए तो 9 टाइम्स में क्या आता है बच्चे, 153 आता है।
तो टेन माइनस थ्री हो गया सेवन जीरो जीरो, तो सेवन आ गया। पॉइंट है तो फिर से एक जीरो मिलेगा, तो सेवनटीन के टेबल में सेवेंटी से छोटा नंबर फोर टाइम्स में क्या आता है बच्चे, सिक्सटी एट आता है। तो टेन माइनस एट टू हो गया, यहाँ जीरो हो गया, पॉइंट है तो एक जीरो मिलेगा, ठीक है ना। तो बोलोगे कि सेवनटीन के टेबल में बच्चे वन टाइम्स में क्या आता है, सेवनटीन आता है, तो ट्वेंटी माइनस सेवनटीन हो गया थ्री, पॉइंट है तो एक जीरो मिलेगा, पॉइंट है तो क्या मिलेगा, एक जीरो मिलेगा। तो आप बोलोगे कि जीरो है। फिर सेवनटीन के टेबल में बच्चे फिर से, फिर से वन टाइम्स में, वन टाइम्स में क्या आता है बच्चे, सेवनटीन आता है, तो seventeen ten minus seven three हो गया और टू माइनस वन वन हो गया, थर्टीन आ गया। फिर से क्या क्या करोगे बच्चे, पॉइंट है तो एक जीरो मिलेगा आपको, सॉरी पॉइंट है तो एक जीरो यहाँ लगाओगे ना, गलती कर दिया वहाँ लगा करके। तो सेवनटीन टेबल में वन थर्टी नहीं आता है, वन थर्टी से छोटा नंबर क्या आता है, वन हंड्रेड नाइनटीन आता है सेवन टाइम्स में, तो यहाँ पर जीरो की जगह सेवन हो जाएगा, जीरो की जगह क्या हो जाएगा बच्चे, सेवन हो जाएगा। तो बोलोगे कि सेवन हो जाएगा कितना, वन वन नाइन टाइम्स में, तो टेन माइनस नाइन वन हो गया, टू माइनस वन वन हो गया जीरो, फिर पॉइंट है तो एक जीरो मिलेगा, वन हंड्रेड टेन हो गया। वन हंड्रेड टेन जो है ना बच्चे सिक्स टाइम्स में, सिक्स टाइम्स में क्या आता है बच्चे, वन हंड्रेड टू आता है, वन हंड्रेड टू आता है। तो टेन माइनस फोर हो गया, टेन माइनस टू हो गया एट, और यहाँ जीरो जीरो, पॉइंट है तो एक जीरो मिलेगा, पॉइंट है तो एक क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। सेवनटीन के टेबल में बच्चे फोर टाइम्स में, फोर टाइम्स में ना सिक्सटी एट आता है, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा फोर, फोर टाइम्स में क्या आता है बच्चे, सिक्सटी एट आता है। और यहाँ पर टेन माइनस एट हो गया बच्चे टू, और सेवन माइनस सिक्स हो गया वन, पॉइंट है तो एक जीरो मिलेगा फिर से। तो सेवनटीन के टेबल में बच्चे one two zero, one two zero छोटा नंबर क्या है बच्चे, वन वन नाइन है सेवन टाइम्स में, तो सेवन टाइम्स में क्या है बच्चे, वन वन नाइन है। तो टेन माइनस नाइन हो गया वन, और वन माइनस वन जीरो, फिर जीरो। फिर सेवनटीन के टेबल में देखिए वन नहीं आता है, तो वन नहीं आता है तो हम लोग पॉइंट है तो हम लोग को एक जीरो मिलेगा। सेवनटीन के टेबल में फिर से टेन नहीं आता है, तो टेन नहीं आता है तो हम लोग क्या लगाएंगे इसके लिए, फिर से जीरो लगाएंगे। क्या लगाएंगे यहाँ पर, फिर से ऐसे करके जीरो लगाएंगे, जीरो लगाएंगे तो हमको क्या मिलेगा, एक यहाँ पर जीरो मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, जीरो मिल जाएगा। तो सेवनटीन के टेबल में मैंने बच्चे पाँच बार में क्या आता है, एटी फाइव आता है। देखिए बच्चे अब जैसे मैं यहाँ पर पाँच लिखूंगा तो समझ में आ गया ना कि ये देखिए यहाँ पर आप लोग को समझ में आ गया होगा कि जैसे मैंने यहाँ पर जीरो करके पाँच लिखा, देखो तो जीरो पाँच से क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है डिजिट, मतलब कि यहाँ तक तो ये पूरा डिजिट रिपीट कर रहा है यहाँ तक। तो जैसे मैं इसको करूँगा ना तो देखिए यहाँ पर क्या आया था, फिफ्टीन आया था रिमाइंडर, क्या आया था, फिफ्टीन आया था ना रिमाइंडर। देखो जब यहाँ पर सॉल्व करूँगा ना तो यहाँ भी रिमाइंडर क्या आएगा बच्चे, फिफ्टीन ही आएगा। क्या आएगा, फिफ्टीन आएगा। तो देखो तो इस टाइम के बाद क्या कर डिजिट रिपीट कर रहा है। तो बोलोगे ना कि रिपीटिंग ब्लॉक में कितने डिजिट है, तो पहले तो इसको लिख दोगे ना कि यहाँ पर नंबर क्या आया बच्चे, जीरो पॉइंट, यहाँ पर जीरो लगा सकते हैं ना, zero point zero five eight eight two three. बच्चे याद रखिए ना, ऐसा क्वेश्चन कभी भी एग्जाम में नहीं आता है, कभी भी एग्जाम में नहीं आता है ना कि बच्चे लोग को इतना मेहनत करवाए, ठीक है। One one seven six four seven six four seven, बस इसका जीरो फाइव फिर से आ रहा है, तो मतलब कि इतना क्या है रिपीटिंग ब्लॉक में इतने डिजिट है। तो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, sixteen digit है रिपीटिंग ब्लॉक में, ठीक है ना। तो यही क्या हो जाएगा आपका प्यारा सा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये समझ में आया होगा कि इसमें जो क्वेश्चन बोला गया था कि परफॉर्म द डिवीजन, कि इसमें कितने रिपीटिंग ब्लॉक में कितने डिजिट है, तो सिक्सटीन डिजिट है, ठीक है ना। तो देखिए बच्चे क्वेश्चन नंबर अब सिक्स क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर सिक्स बोल रहा है ना कि look at several example of rational number in the form P by Q. तो आप लोगों ने बहुत सारा एग्जाम्पल देख चुका है पी बाई क्यू के फॉर्म का। देखिए पी बाई क्यू के फॉर्म का है, ये सारे पी बाई क्यू के फॉर्म के हैं। ये भी क्वेश्चन क्या है बच्चे, पी बाई क्यू के फॉर्म का ही है। ये भी क्वेश्चन क्या था, पी बाई क्यू के फॉर्म का ही था, ठीक है ना। Where P and Q are integers with no common factor other than one, मतलब कि पी और क्यू क्या होते हैं, इंटीजर होते हैं, जिसमें कॉमन फैक्टर वन के अलावा और कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता है। And having terminating decimal representation, और क्या होता है, टर्मिनेटिंग डेसिमल रिप्रेजेंटेशन भी होता है। Can you guess what property Q must satisfy, मतलब कि टर्मिनेटिंग डेसिमल के रिस्पेक्ट में बताना है ना कि क्यू का क्या प्रॉपर्टी होता है टर्मिनेटिंग डेसिमल के रिस्पेक्ट में। तो देखिए बच्चे, मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दूँ, यहाँ पर स्पेस है। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए ना आपको मैं बता रहा हूँ यहाँ से, तो आप बोलोगे question number six, question number six solution. तो याद रखिए बच्चे, कोई भी नंबर टर्मिनेटिंग डेसिमल होगा, कब होगा, कब होगा, कब होगा, तो कोई भी नंबर ना बच्चे, तो आप आप बोल सकते हैं, तो आप बोलोगे ना कि the prime factorization of Q has only power of two and power of five और बोथ। अगर देखिए p बाई क्यू में ना, अगर जो ऐसे करके ना, अब अब समझिए तो ना, सब समझा रहा हूँ कुछ, अब बस आंसर इतना ही है। आंसर क्या है बच्चे, इतना ही है। अब समझा रहा हूँ इसका मतलब क्या लिखा हूँ। सपोज करिए यहाँ पर p बाई क्यू के फॉर्म में है कोई रैशनल नंबर, और ये क्या है, टर्मिनेटिंग डेसिमल का है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है ना कि जो क्यू होगा ना, क्यू का जो प्राइम फैक्टराइजेशन होगा ना, उसमें टू आना चाहिए या फाइव आना चाहिए या टू और फाइव दोनों आने चाहिए, कुछ भी आएगा इट मीन्स वो क्या होगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल होगा। अगर टू और फाइव के अलावा और कोई भी नंबर आ रहा है, जैसे कि आप लोग को एग्जांपल बता दूं मैं, जैसे कि यही है क्वेश्चन वन बाई सेवनटीन ही है, वन बाई सेवनटीन ही है। तो देखिए ये सेवनटीन का जब आप निकालोगे ना प्राइम फैक्टराइजेशन, सेवनटीन कैसे करके निकालोगे, तो सेवनटीन वन जा सेवनटीन, तो नीचे में क्या आया, नीचे में आया सेवनटीन। क्या यहाँ पर टू है, बोलोगे नहीं। क्या यहाँ पर फाइव है, नहीं। तो बच्चे तो ये टर्मिनेटिंग नहीं होगा। टर्मिनेटिंग मतलब होता है बच्चे कि वहाँ पर रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा। क्या आएगा, रिमाइंडर जीरो आएगा, लेकिन यहाँ पर रिमाइंडर जीरो नहीं आया। तो बच्चे अब सपोज करो ना कि ना यहाँ पर देखिए ना, यहाँ पर सपोज करिए कि यहाँ पर कोई नंबर लिखा है ये thirty six by hundred, hundred लिखा है। तो बच्चे जब आप हंड्रेड का निकालोगे ना प्राइम फैक्टराइजेशन हंड्रेड का, देखिए तो यहाँ पर टू से फिफ्टी टाइम्स में, टू से ट्वेंटी फाइव टाइम्स में, फाइव से फाइव टाइम्स में और फाइव से वन टाइम्स में। देखिए यहाँ पर टू आया, यहाँ पर फाइव आया। तो बच्चे टू आना चाहिए या फाइव आना चाहिए या दोनों आने चाहिए। अगर ऐसा है तो बच्चे आ, जब मैं आप लोग को ये बताया था ना, तो ना आप लोग को ना याद होगा कि ये क्या था बच्चे, टर्मिनेटिंग डेसिमल था। ये क्या था, टर्मिनेटिंग डेसिमल था। देखिए बच्चे ये भी क्या है, टर्मिनेटिंग डेसिमल है। ये भी क्या है बच्चे, टर्मिनेटिंग डेसिमल है, क्योंकि जो बच्चे जो एट है ना, एट बना हुआ है two multiply two multiply two से। फोर हंड्रेड भी बच्चे टर्मिनेटिंग डेसिमल है, क्योंकि ये बना हुआ है two multiply two multiply two करके और फाइव फाइव से बना हुआ है। देखिए तो ये ना कुछ ऐसा है, ये देखिए यहाँ पर मैं आपको बताया भी था, ये देखिए यहाँ पर इसके नीचे में करोगे ना तो ये टू और फाइव का प्राइम फैक्टराइजेशन इसमें आता है तो ये टर्मिनेटिंग है। इसमें देखिए इलेवन है, टू और फाइव नहीं है तो ये टर्मिनेटिंग नहीं है। इसमें देखिए एट है, मतलब कि ये बना हुआ है two multiply two multiply two से, टर्मिनेटिंग है। यहाँ पर थर्टीन है, यहाँ पर टू का कोई भी फैक्टर नहीं है, टू या फाइव का कोई फैक्टर नहीं है, तो ये नॉन टर्मिनेटिंग है। यहाँ पर इलेवन है, कोई फैक्टर नहीं है तो नॉन टर्मिनेटिंग है। यहाँ पर है बच्चे तो क्या है, टर्मिनेटिंग डेसिमल है। समझ में आ गया? तो बच्चे क्यू का क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए, तो क्यू का प्रॉपर्टी यही होना चाहिए कि क्यू का प्राइम फैक्टराइजेशन में क्या आना चाहिए, टू आना चाहिए या फाइव आना चाहिए या दो आना चाहिए। यहाँ पर ना पावर ऑफ टू बोलने का मतलब ये है ना बच्चे कि यहाँ टू का पावर थ्री आ सकता है, फाइव का पावर सिक्स आ सकता है, ऐसा करके, या फिर सिंपल टू का पावर टू ही आ जाए और फाइव का पावर बस फाइव ही रहे, या फिर ऐसे टू मल्टीप्लाई फाइव ही आ जाए, या फिर टू का पावर टू फाइव का पावर टू आ जाए, ऐसे अगर कुछ भी आ सकता है। मतलब कि अगर इन दोनों में से या केवल टू ही आ जाए या केवल फाइव ही आ जाए तो क्या होगा बच्चे, टर्मिनेटिंग डेसिमल होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि write three numbers whose decimal expansion are non terminating non recurring, मतलब कि ना तो टर्मिनेटिंग होना चाहिए और ना ही रिकरिंग होना चाहिए। तो, तो थ्री डेसिमल एक्सपेंशन लिखने हैं जो कि टर्मिनेटिंग नहीं होने चाहिए और ना ही रिकरिंग होने चाहिए, ना ही रिपीट करने चाहिए। तो देखिए बच्चे क्या नंबर बोलेंगे ना यहाँ पर, तो बच्चे अपने मन से जो मन में आए वो नंबर लिख दो, जो घटिया से घटिया नंबर आए आपके मन में, तो बोलोगे sir six five four point three two one zero one six seven eight one two four five six, कुछ भी जो हम, और डैश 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 कर दो। बच्चे ये क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग है, देखो टर्मिनेट नहीं हो रहा और ना ही रिपीट कर रहा है। कोई है इसमें रिपीट करता हुआ डिजिट, तो बोलोगे सर यहाँ टू है, सर यहाँ भी टू है, बच्चे टू के बाद यहाँ वन है, यहाँ फोर फाइव है, कहाँ रिपीट कर रहा है, नहीं रिपीट कर रहा है, ठीक है ना। डैश कर दो, फिर अपने मन से एक और नंबर लिख दो अपने मन से, सिक्स पॉइंट या one six two zero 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 one zero zero, फिर फाइव सिक्स जीरो जीरो, फिर four seven four zero zero, फिर थ्री डैश डैश डैश। तो बच्चे देखिए ये क्या रिपीट कर रहा है क्या, नहीं बच्चे ये रिपीट नहीं कर रहा है और ना ही ये टर्मिनेट हो रहा है। अपने मन से जो मन करे वो नंबर लिख दो। सपोज करो ऐसे लिख दो one zero zero one point one zero zero two zero zero three zero zero four. बच्चे ये रिपीट नहीं कर रहा है, देखिए एक का कहाँ रिपीट करता हुआ दिख रहा है, कहीं दिख रहा है कि रिपीट कर रहा है, जीरो जीरो टू आ रहा है, जीरो जीरो थ्री आ रहा है, जीरो जीरो फोर आ रहा है, ये रिपीट थोड़ा कर रहा है, इतना नंबर आगे बढ़ते जा रहा है, तो ऐसा कोई नंबर नहीं। तो बस तो बोलोगे कि आर थ्री आर देयर लिख देना, T H R double E R three numbers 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 whose whose decimal expansions are non terminating non recurring। और यही क्या हो जाएगा बच्चे, आपका प्यारा सा आंसर हो जाएगा। तो ये क्या हो गया बच्चे, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन कंप्लीट हो गया। और बच्चे यहाँ पर क्या होता है, exercise 1.3 का वीडियो ओवर होता है। बच्चे आप हमसे कनेक्ट रहने के लिए ना हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया रहेगा। आई होप आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा और आपको आज कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगता है ना और मेरा मेहनत पसंद आता है ना, तो please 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 video को लाइक करिए, कमेंट करिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.